दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं windows 11 के बारे में। windows 11 में क्या-क्या चेंजेस आए हैं, उसके फीचर के अंदर क्या-क्या बदलाव हुए हैं, windows 10 से windows 11 अगर आप अपग्रेड करते हैं तो आपको क्या नया मिलने वाला है, क्या लुक होने वाला है, उसके अंदर क्या-क्या डिफरेंसेस होने वाला है, उस पर हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं। तो इसे समझने के लिए आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहें, पूरी हम बात करेंगे। पहली बार चैनल पर हैं, चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर दें, क्योंकि मैं इस टाइप की बहुत सारी इंफॉर्मेटिव वीडियो लेकर के आता रहता हूं। और प्लीज वीडियो को लाइक कर दें, क्योंकि वीडियो बहुत आपके काम की होने वाली है। वीडियो को अगर अपग्रेड करना, कैसे अपग्रेड करना है ये अगर आपने नहीं देखा है तो पिछली वीडियो में मैंने बताया है, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक भी मैं दे रहा हूं, वीडियो के लास्ट में भी मिल जाएगा, आप वो वीडियो देख सकते हैं कि कैसे जो है windows 11 को windows 10 से अपग्रेड करना है। तो आइए हम समझते हैं कि क्या इसके अंदर नया हुआ है। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं, सबसे बड़ा जो इसके अंदर जो डिफरेंसेस आया है वो ये है, इसके टास्क बार में, मेनू बार के अंदर जो कि सेंटर में हो गया है, और ये बिल्कुल जो है मैकबुक की तरह है, मैकबुक के अंदर सेंटर में रहता है। और बाकी जो इसके एप्लीकेशंस वगैरह है, जो खुलने वगैरह का जो तरीका है वो मैकबुक और एंड्रॉयड दोनों से जो है इंस्पायर है। आपको दोनों का ही फील होगा। 11 पर जब आप काम करेंगे तो आपको जो है मैकबुक और एंड्रॉयड दोनों का ही फील आपको आने वाला है। बड़ा ही जबरदस्त अपग्रेड है, और सबसे बड़ी बात यह है कि बड़ा ही स्मूथ चल रहा है ये। फिलहाल थोड़ा सा स्पीड भी बढ़ा है, और ओपन वगैरह होने का जो इसका टाइमिंग है वो बड़ा ही फास्ट हुआ है, बड़ा ही स्मूथ चल रहा है। तो ये तो मेन जो है मेजर जो डिफरेंसेस है वो इसके अंदर है। और बाकी अगर हम डिफरेंसेस की बात करें यहां पर, तो इसके मेनू के अंदर आप ये देख सकते हैं इस तरीके से जो है आपको ये सारे के सारे जो है एप्लीकेशंस यहां पर आपको नजर आ जाएंगे। सर्च करना चाहते हैं तो आप यहां से सर्च कर पाएंगे। और इसको जो है ये सेंटर में है, अगर आप इसको लेफ्ट में ले जाना चाहते हैं तो लेफ्ट में आप लेकर के जा सकते हैं। उसके लिए क्या करना होगा, उसके लिए आप इस पर राइट क्लिक कीजिए, टास्क बार सेटिंग पर जाइए, और यहां पर टास्क बार बिहेवियर है, आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहां पर आपको दिख जाएगा टास्क बार अलाइनमेंट यहां पर सेंटर में है। आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये लेफ्ट है, लेफ्ट पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं लेफ्ट में हो गया है। तो आप इसको चाहे तो आप चेंज कर सकते हैं, बट न्यू है, नया फीचर है, तो हम इसको सेंटर में ही रहने देते हैं। बाकी की अगर हम बात करें इसका बाकी थीम, बहुत सारे इसके अंदर थीम आपको मिल चुका है। बाकी बाय डिफॉल्ट अगर हम थीम की बात करें तो इसके अंदर आप जैसे आप इसको ओपन करते हैं तो आप ये देख सकते हैं इसका लुक बहुत ही खूबसूरत हो गया है। और इससे पहले हम बात करते हैं डेस्कटॉप पर राइट क्लिक की। राइट क्लिक करते हैं तो यहां पर आपको दिखेगा रिफ्रेश की बटन है, और बाकी सारा कुछ वही है, बस थोड़ा इधर उधर हुआ है। पुराने की अगर आपको देखना है कि पुराना कैसा था तो आप बिल्कुल नीचे जाएंगे और इस पर क्लिक करेंगे तो ये आपका पुराना वाला रिफ्रेश सेटिंग था, और इस वक्त जो है राइट क्लिक ये ऐसे हो गया है। ये आपको डिफरेंसेस मिलेगा क्योंकि जो है ऑप्शन से ऑप्शन में दूरी थोड़ी सी बढ़ी है, और रिफ्रेश जो है ये, ये रिफ्रेश यहां पर ही सिर्फ मिलेगा। पहले क्या था कि फोल्डर के अंदर भी आपको रिफ्रेश मिलता था, लेकिन अब फोल्डर वगैरह के अंदर आपको रिफ्रेश देखने को नहीं मिलेगा। जैसे हम दिस पीसी पर अगर क्लिक करते हैं, यहाँ पर अगर आप इसको रिफ्रेश करना चाहते हैं तो राइट क्लिक करेंगे तो यहाँ से रिफ्रेश ये खत्म कर दिया है, ये आप देख सकते हैं। और उसके बाद जो है राइट क्लिक के अंदर एक चीज और, जैसे मान लीजिए कोई कॉपी हमको कॉपी पेस्ट करनी है तो यहाँ पर जो है आपको यहाँ पर आपको दिखेगा, ये यहाँ पर आइकॉन्स बन करके आ गए हैं। कट करना है, कॉपी करना है, डिलीट करना है, पेस्ट करना है, ये सारी चीजें आपको यहाँ पर मिलेंगी। और उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका लुक चेंज हो गया है, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। और बाकी अगर फोल्डर के अंदर आप जाते हैं तो इसके अंदर आप देखेंगे कि जो फोल्डर से फोल्डर की जो दूरी थी ये थोड़ी इंक्रीज हो गई है और वो क्लियर आपको दिखने लगा है। तो ये सारी चीजें जो है इसके अंदर चेंज हुई है। बाकी इस जो बॉक्स है इसका जो कॉर्नर है ये राउंड हो गया है। और उसके अलावा मल्टीटास्किंग वगैरह अगर आप कर रहे हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं इसका जो मैक्सिमाइज मिनिमाइज है बटन में काफी सुधार आया हुआ है। यहां पर सारे पोजीशन आपको देखने को मिल जाते हैं तुरंत कि आपको ये जो विंडो है इसको कहां रखना है। तो जैसे मान लीजिए अगर ये राइट में आपको करना है तो इस तरीके से आ जाएगा। यहां से अगर आप इसको क्लिक करते हैं तो इस तरीके से आप देख सकते हैं। फुल स्क्रीन पे करना है तो इस पर क्लिक कर दें, फुल स्क्रीन पर हो जाएगा। तो यहां से एक बहुत ही बेहतरीन ऑप्शन आपको दिख रहा है, आपको इधर उधर खिसकाने की जरूरत नहीं है, वो ऑप्शन सेलेक्ट कीजिए और वहीं पर वो जो है चला जाएगा, सेट हो जाएगा। ये बहुत बड़ा डिफरेंसेस आपको देखने को मिलेगा। तो ये सारे चेंजेस है जो धीरे-धीरे आपको यूज करते हुए आपको समझ में आएगा। और उसके बाद जो है सबसे ज्यादा जो है इसके अंदर आपको थीम वगैरह मिलता है कस्टमाइज करने के लिए। आप अपने विंडो को, अपने लैपटॉप डेस्कटॉप को बिल्कुल नेक्स्ट लेवल में बिल्कुल आप कन्वर्ट कर पाएंगे। कोई देखेगा तो लगेगा कि बिल्कुल ही अलग टाइप का आपका कोई लैपटॉप या फिर आपका डेस्कटॉप है। वो कैसे, आइए हम देखते हैं। उसके लिए आप इसके पर्सनलाइज में जाएंगे। पहले हम एक बार डिस्प्ले में देख लेते हैं, जो मेन मेन चेंजिंग है उसको देख लेते हैं। डिस्प्ले में अगर आप आते हैं तो यहां पर मेन जो चेंजिंग है वो आपको नाइट मोड यहीं पे मिल जाता है, जो कि नाइट में चलाने के लिए बड़ा ही प्यारा ये ऑप्शन है। उसके बाद हम पर्सनलाइज में आते हैं। एक्चुअली जो मोटी मोटी जो चेंजिंग है हम उसी पर बात करेंगे, बहुत ही ज्यादा हम टाइम वेस्ट नहीं करेंगे यहां पर, क्योंकि बहुत सारी चेंजिंग है जो आपको जब यूज करेंगे तो देखने को मिलेगा। बाकी कुछ यहां पर थीम्स है जो बाय डिफॉल्ट यहां पर पड़े हुए हैं वो आप ले सकते हैं। और उसके अलावा बैकग्राउंड में अगर हम आते हैं तो इसके ऊपर थीम के अंदर जो पिक्चर वगैरह है वो चेंज होता रहता है, उसका कलर चेंज होता रहता है, उसका चेंज टाइमिंग अगर आपको देना है तो यहां से आप चेंज कर सकते हैं। थर्टी मिनट्स, वन मिनट से लेकर के आप जो है एक वन डे तक का जो है चेंज कर सकते हैं। वो सारी चीजें थर्टी मिनट्स बाय डिफॉल्ट है, वो हमने इसको यहीं पे रखा हुआ है। बाकी जो है इसके फोल्डर वो कैसे दिखाई देंगे, आप यहां पर ब्राउज में आकर के जो है आप यहाँ पर देख सकते हैं कि किस तरीके से कैसे कैसे ये जो है ये नंबरिंग्स वगैरह की हुई है। इसके अंदर जो आपको सही लगे, जो फॉर्मेट सही लगे, उस फॉर्मेट के अंदर जो है आप इसको क्लिक करके और चूज कर सकते हैं। उसके बाद जो है वो उसी के अंदर चेंज हो जाएगा। तो हम इसी पर रहने देते हैं। बाकी जो है यहाँ पर जो कंट्रास्ट थीम है ये बड़ा ही कमाल का है। अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर ये अलग-अलग थीम आपको देखने को मिल सकता है। यहाँ पर देखेंगे नन, नन पर है अभी। आप यहाँ पर जो है इक्वेटिक पर क्लिक करेंगे, अप्लाई करेंगे तो इस तरीके से आप देखेंगे, इस तरीके से आप देख सकते हैं बिल्कुल सारा का सारा ब्लैक हो गया है। दिस पीसी पर क्लिक करने के बाद इस तरीके से आपको दिखाई देगा। अंदर जाने के बाद जो है किसी भी ड्राइव के अंदर जाने के बाद इस तरीके से आपके फोल्डर्स वगैरह दिखाई देंगे। आप इस तरीके से देख सकते हैं, बड़ा ही अलग सा फील आपको दे रहा है। उसके नीचे वाले पर जाएंगे, डिजर्ट पे जाते हैं, अप्लाई करते हैं तो इसको देखिए इस तरीके से जो है ये फील देता है। बिल्कुल भी व्हाइट हो गया, व्हाइट एंड ब्लैक के अंदर ये बिल्कुल भी अलग टाइप का थीम दिखाई दे रहा है। इस तरीके से आप देख सकते हैं बिल्कुल ही अलग चेंज हो गया। उसके बाद जो है आप नीचे वाले को देखते हैं, डस्क है, इसके अंदर अप्लाई करते हैं, इस तरीके से देख सकते हैं बिल्कुल ग्रे टाइप का ये जो है ऑप्शन खुल करके आ रहा है। इस तरीके से आप देख सकते हैं किस तरीके से बड़ा ही प्यारा लग रहा है, इस तरीके से है। और उसी प्रकार से हम ये चारों देख लेते हैं। एक नाइट स्काई मोड है, इसको भी अप्लाई करके देख लेते हैं। ये इस तरीके से बिल्कुल भी ब्लैक में और येलो सेट, वाओ टेक्स्ट सारे येलो हो गए हैं, कितना गजब लग रहा है इस तरीके से। तो ये अलग-अलग आप जो है थीम अपने लैपटॉप या कंप्यूटर का रख सकते हैं। बड़ा ही खूबसूरत ये ऑप्शन मिल गया है इसके अंदर। हम फिलहाल नन पे कर देते हैं, बाकी सारी चीजें समझनी है इस तरीके से। और उसके बाद जो है हम रिटर्न होते हैं, फिर उसके बाद यहां पर कलर्स पे आ जाते हैं और कलर्स में यहां पर जो है लाइट डार्क एंड कस्टम में आपको दिख जाएगा। जैसे कि डार्क में अगर हम करते हैं तो अब ये बिल्कुल भी डार्क हो गया, डार्क मोड में आ गया। सारी चीजें आपको डार्क दिखाई देंगी इस तरीके से। तो डार्क मोड में काफी लोगों की पसंद होती है। अगर डार्क मोड में आपको चलाना है तो ये डार्क मोड आप इसका यूज कर सकते हैं। और उसके बाद हम इसको जो है लाइट मोड में ही करते हैं, बाकी चीजों को समझते हैं। यहां पर ये कलर है, जैसे मान लीजिए यहां पर अगर हम इस बटन्स पे क्लिक करते हैं तो यहां पर जो बटन ग्रे कलर का दिखाई दे रहा है, ये बटन्स वगैरह चेंज करना चाहते हैं तो यहां से आप चेंज कर सकते हैं। मान लीजिए अगर हम यहां पर रेड करते हैं तो ये रेड हो गया। अब इस पर अगर हम क्लिक करते हैं तो आप ये देख सकते हैं रेड हो गया है। इस तरीके से इन सारे कलर्स में से आप जो कलर चाहें वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। फिलहाल ग्रे बेहतर है तो हम ग्रे ले लेते हैं। ये हमें ग्रे पसंद है तो हम ग्रे रखते हैं। आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, बिल्कुल भी आप इसको कस्टमाइज कर सकते हैं बिल्कुल अपने हिसाब से। उसके अलावा हम बैक चलते हैं और थीम, इसके अंदर बहुत सारी आपको थीम देखने को मिल जाएंगी। ये बाय डिफॉल्ट थीम में आपको मिल रही है। और बाकी अगर इसके अलावा अगर आपको चाहिए तो आप यहां पर ब्राउज पर जाएंगे और माइक्रोसॉफ्ट स्टोर से बहुत सारे आपको थीम देखने को मिल जाएंगे। अभी नेट प्रॉपर नहीं चल रहा है, यहां पर बहुत सारी थीम्स आपको मिल जाएंगी, उनमें से जो आपको सही वो फ्री थीम्स मिलेगी बहुत ज्यादा, वहां से आप जो है डाउनलोड करके और यहां पर आप जो है उसको अप्लाई कर सकते हैं। बहुत सारे भरमार यहां पर लगा हुआ है। ये कंट्रास्ट थीम है जिसके बारे में हमने पहले ही आपको बताया। ये डेस्कटॉप आइकॉन सेटिंग है, आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहां पर जो है आइकॉन्स वगैरह लेकर के आ सकते हैं अपने हिसाब से। ये पहले भी ऐसे ही था। बाकी बैक चलते हैं और क्या चेंजिंग है वो हम देख लेते हैं। यहाँ लॉक स्क्रीन, इसमें चेंजिंग आप कर सकते हैं। जैसे लॉक के पोजीशन में अगर ये लॉक है हमारा लैपटॉप तो डेस्कटॉप पर ये उसका कैलेंडर दिखाई दे रहा होता है, यानी टाइम डे एंड डेट दिखाई दे रहा होता है। इसको चाहे तो आप चेंज कर सकते हैं इस पर क्लिक करके। थ्री डी व्यूअर चाहे तो वो कर सकते हैं, वेदर चाहे तो वेदर ले सकते हैं। इसी तरीके से आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, जो चाहे सो आप इसको कन्वर्ट कर सकते हैं। उसके बाद जो है स्क्रीन टाइम आउट आप यहां से सेट कर पाएंगे। ये सारी चीजें पहले भी था, लेकिन थोड़ा सा चेंजिंग इसके अंदर बदलाव आ गया है। बाकी आइए हम आगे चलते हैं, वीडियो खामोखा लंबी नहीं करते हैं। और उसके बाद जो है बहुत ही अच्छा ये टच कीबोर्ड, ये बहुत अच्छा फीचर इसके अंदर दिया है। आप इसको अपने थीम के हिसाब से चेंज कर सकते हैं। मैंने चेंज किया है। यहां पर जो कीबोर्ड होता है ये इसको हमने अपने हिसाब से यहां पर जैसे ये कलर हमने दिया हुआ है, इसको चाहें तो आप यहां से चेंज कर सकते हैं। ये कलर आप अपने हिसाब से लगा सकते हैं जो आपको सही लगे, तो इस तरीके से आप एडजस्ट कर सकते हैं। मैंने ये लगा रखा है, आप चाहे तो वो आपकी पसंद है। और ये बड़ा या छोटा, कितना बड़ा रहेगा कितना छोटा रहेगा, आप जो है इसको सेट कर पाएंगे, यहां से आप उसको सेट कर पाएंगे। तो इस तरीके से आप जो है इसको कर सकते हैं। उसके बाद जो है हम बैक चलते हैं। ये सब नॉर्मल सेटिंग है, कोई खास नहीं है। फॉन्ट जो है पूरे जो है आप अपने कंप्यूटर का फॉन्ट चेंज कर सकते हैं। ये बाय डिफॉल्ट नॉर्मल फॉन्ट होता है। अगर आप इसको चेंज करना चाहते हैं, जो फोल्डर्स वगैरह के जो फॉन्ट होते हैं वो बाय डिफॉल्ट आप यहां से सेट कर पाएंगे उसको हटा करके। बहुत सारे फॉन्ट्स वगैरह यहां पर दिए गए हैं, हिंदी वगैरह, तो इनमें से जो आपको सही लगे वो फॉन्ट आप यहां से चेंज कर पाएंगे। ये आपको फ्रीडम दे दिया यहां पर। उसके बाद जो है तो यही सारे मेजर डिफरेंसेस इसके अंदर अभी फिलहाल देखने को मिल रहे हैं। बाकी बहुत ही स्मूथ चल रहा है। बाकी अगर हम डिफरेंसेस की बात करें तो बाकी बहुत ही माइनर छोटे-छोटे डिफरेंसेस जो है वो आ सकते हैं इसके अंदर, जिस पर हमने अभी ध्यान नहीं दिया। मोटे-मोटे हमने उस डिफरेंसेस पे बात किया जो हमें दिखाई देने वाले हैं तुरंत, जैसे ही अपग्रेड करेंगे तो हमें ये सारे डिफरेंसेस दिखाई देने वाले हैं। तो ये था इंफॉर्मेशन windows 10 से अगर 11 पर करते हैं तो आपको क्या-क्या चेंजेस देखने को मिलेंगे। दोस्तों इन्फॉर्मेशन ये वीडियो कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में जरूर बताएं। अगर ये वीडियो से वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। पहली बार चैनल पर हैं तो प्लीज चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर दें, क्योंकि मैं इस टाइप की बहुत सारी इंफॉर्मेटिव वीडियो लेकर के आता रहता हूं जिसकी इंफॉर्मेशन आपको मिलती रहेगी। मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी और अच्छी इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो को देखने के लिए, चैनल के साथ बने रहने के लिए, चैनल को सपोर्ट करने के लिए, चैनल को SUBSCRIBE करने के लिए आप सभी का दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।